Welcome to you all at my YouTube channel Study Time with S.K. Hello, this is Sonali Kumari. इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं B E V A one eight one के M C Q questions from question number three hundred forty one to question number three hundred sixty. Start करते हैं क्वेश्चन नंबर 341 से। In which of the following do forest not play a significant role. आपको बताना है कि इनमें से वो कौन सी एक्टिविटी है जिसके अंदर फॉरेस्ट सिग्निफिकेंट रोल प्ले नहीं करते हैं। इस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक दो क्वेश्चन तो ऐसे होते ही हैं जिसमें नॉट लगा के क्वेश्चन होता है, और अगर एक बार आपने क्वेश्चन ध्यान से नहीं पढ़ा तो आप डेफिनेटली उस क्वेश्चन को रॉन्ग कर दोगे। तो ये जो क्वेश्चन है 341, इसके लिए करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, रीजनरेशन ऑफ सी ओ टू। ये फॉरेस्ट का काम नहीं है। बाकी जो तीनों चीज़ें हैं, सॉइल का फॉर्मेशन, वाटर का कंजर्वेशन या फिर मॉडरेशन ऑफ क्लाइमेट, क्लाइमेट जो बदलती है वो भी फॉरेस्ट के कारण ही होता है। तो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन के लिए क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। 342 नंबर का क्वेश्चन है, the water cycle is driven by. Water cycle किसके द्वारा ड्राइव की जाती है? कुछ लोग सोचेंगे यहाँ पर तो हाइड्रोजन सही होना चाहिए, hydrogen H two O water, water cycle नहीं, गलत हो गया। यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा सन। कैसे? देखिए वाटर साइकिल शुरू कहाँ से होता है? इवोपोरेशन से। इवोपोरेशन कहाँ से स्टार्ट होगा? सोलर एनर्जी से, जो धूप आती है उससे वाटर क्या होता है? इवोपोरेट होता है, और वहीं से तो स्टार्ट होती है वाटर साइकिल। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा सन। आगे 343 नंबर का क्वेश्चन है, chemosynthetic bacteria are. Chemosynthetic bacterias क्या होते हैं? कीमोसिंथेटिक, कीमो का मतलब यहाँ पर है केमिकल से। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा ऑटोट्रॉप्स। ऑटोट्रॉप्स क्या होते हैं? ऑटोट्रॉप्स वो होते हैं जो अपना खाना स्वयं बनाते हैं, और हेटरोट्रॉप्स वो होते हैं जो अपने फूड के लिए दूसरे ऑर्गेनिजम्स पे डिपेंडेंट हैं। जैसे कि हम ह्यूमन बींग्स, हम फूड के लिए किस पे डिपेंडेंट हैं? प्लांट्स पे। 344 नंबर का क्वेश्चन है, which of the following is not a green house gas. आपको बताना है इनमें से कौन सा गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है। कुछ दिनों पहले एक स्टूडेंट का इसी तरीके का क्वेश्चन का एक डाउट आया था, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को इंक्लूड किया है ताकि डिफरेंट जो आपके डाउट्स बनते हैं इस प्रकार के क्वेश्चन को लेकर के वो सॉल्व हो जाए। तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा option D chlorine. Chlorine green house gas नहीं है। वहीं पर अगर हम बात करें सी ओ टू की, इसके बारे में सब जानते हैं। मीथेन एक पावरफुल ग्रीन हाउस गैस है और ओजोन भी ग्रीन हाउस गैस होता है। करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी है क्लोरीन, जो कि एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है। 345 नंबर का question, which of the following animal excretes very concentrated urine. आपको बताना है इनमें से वो कौन सा एनिमल है जो बहुत ही कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन को एक्सक्रीट करता है। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा नॉक्टुरल रोडेंट्स जो होते हैं वो वेरी कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन को एक्सक्रीट करते हैं, क्योंकि वो अपने टेम्परेचर को रेगुलेट करने के लिए वाटर का यूज़ नहीं करते हैं। ठीक है, आगे है हमारे पास 346 नंबर का question, which animal drinks water periodically and is physiologically adapted to withstand tissue rehydration for long period. एक ऐसे एनिमल के बारे में बताना है आपको जो पीरियोडिकली वाटर को पीता है और फिजियोलॉजिकली यानी कि शारीरिक रूप से इस तरीके से एडेप्टेड है कि वो बहुत लंबे समय तक अपने टिश्यूज़ को डिहाइड्रेशन से बचा सकता है या उस तरीके की परिस्थिति में भी ज़िंदा रह सकता है। तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी हो जाएगा। आप सभी को पता है जिसे हम रेगिस्तान का जहाज़ कहते हैं, कैमल, वो इस काम को करता है कि वाटर को वो बहुत ही लंबे लंबे समय तक नहीं भी पीता है तो भी जीवित रहता है। 347 नंबर का क्वेश्चन है, most heavily populated desert region of the world. आपको बताना है वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड डेजर्ट रीजन कौन सा है। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए, इंडियन डेजर्ट। कई बार आपको ये थार डेजर्ट के नाम से भी मिलेगा। इंडियन डेजर्ट को थार डेजर्ट के नाम से भी जाना जाता है। जो थार डेजर्ट है वो भारत और पाकिस्तान दोनों के बीच में आता है, ठीक है, दोनों में ही पड़ता है ये रीजन। अच्छा, तो इंडियन डेजर्ट के अंदर एक जगह है झुंझुनू, डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान का, जहाँ का पॉपुलेशन डेंसिटी जो है वो 361 पर्सन पर किलोमीटर स्क्वायर है। ठीक है, याद रखिएगा ये 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग है 361। आगे है हमारे पास गोबी डेजर्ट के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो जो गोबी डेजर्ट है वो मंगोलिया में है और सनाई डेजर्ट की बात करें तो ये इजिप्ट में है। आगे है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 348, ये है on which animal Calotes and Uromystus are predatory in Thar desert. ये दोनों एनिमल्स के नाम आपको थोड़ा सा अटपटा लग रहा होगा, थोड़ा सा इजी करते हैं। ये दोनों लिजर्ड्स हैं, क्या है, छिपकली हैं। अब आपको बताना है कि थार डेजर्ट के अंदर ये जो छिपकलियां हैं वो किसको खाती हैं या फिर किस पर प्रीडेटरी हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा, डेजर्ट लोकस्ट। 349 नंबर का क्वेश्चन है अब आपके सामने, desert are formed in region of dash annual rainfall. आपको बताना है डेजर्ट वहीं पर बन जाएगा जहाँ पर इस लेवल से कम रेनफॉल होगा, कम वर्षा होगी पूरे ईयर के अंदर। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑप्शन ही हो जाएगा लेस देन 25 सेंटीमीटर अगर रेनफॉल होती है और ये लंबे समय तक कुछ वर्षों तक होती रहती है तो उस जगह पर डेजर्ट बनने के चांसेस होते हैं। ठीक है, और अगर हम डेजर्ट की बात कर ही रहे हैं तो थोड़ी सी बात और जान लीजिए कि जो टेम्परेट रीजन के जितने भी डेजर्ट्स होते हैं वो अमूमन रेन शैडो एरिया के अंदर ही लाई करते हैं। अब ये रेन शैडो क्या होता है? जब ऊँचे पहाड़ों से जो मॉइस्चर वाली एयर है वो टकरा के और वापस लौट जाती है, ठीक है, तो ये जो रीज़न है यहाँ पर ज़्यादा मॉइस्चर नहीं आया और इस वजह से रेनफॉल कम होगा या नहीं होगा, वर्षा कम होती है। अमूमन इस तरीके के जो भी रेन शैडोज रीजन्स होते हैं उनमें वर्षा कम होती है। तो जो डेजर्ट्स होते हैं वो क्या होते हैं? रेन शैडो रीजन्स होते हैं। अब है हमारे पास 350 नंबर का क्वेश्चन। इससे पहले के वीडियोस में अगर हम बात करें 340 क्वेश्चंस हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं पिछले वीडियोस में। साथ ही हमने कवर किया है 40 क्वेश्चन का एक मॉक टेस्ट और लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स विथ आंसर की अवेलेबल है हमारे चैनल पर। तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर के B E V A E one eight one का प्लेलिस्ट देख सकते हो, जहां पर आपको ये सभी वीडियोस मिल जाएंगे। आप इन क्वेश्चंस को ज़रूर ध्यान से पढ़ लीजिए क्योंकि ये आपके क्वेश्चन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बीते दिनों जितने भी एग्जाम हुए B E V A E one eight one के, उनमें इन क्वेश्चंस ने बहुत हेल्प की है स्टूडेंट की, तो आप भी इन क्वेश्चंस को ज़रूर पढ़ लें। 350 नंबर का क्वेश्चन है reduce adverse effects of floods. बाढ़ की जो एडवर्स इफेक्ट है उसको कम करने में हेल्पफुल है। करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑल ऑफ these. अब हम थोड़ा ऑप्शंस की बात कर लेते हैं। कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम, डैम और रिजर्वायर्स बनाए जाते हैं। इससे क्या होता है, जो अतिरिक्त वर्षा का जो पानी होता है वो इनके अंदर इकट्ठा हो जाता है और इससे बाढ़ कम आती है, आने के चांसेस कम हो जाते हैं। अगर ये डैम्स नहीं बनाए जाएं, रिजर्वायर्स नहीं बनाए जाएं, तो जो पानी है वो प्लेन एरिया में बह जाएगा और वहाँ पर बाढ़ की स्थिति उत्पन्न कर देगा। तो डैम्स बना करके हम क्या करते हैं, बाढ़ को कम कर देते हैं। फिर है strengthening embankments on rivers. Rivers पे जो एम्बार्कमेंट है उसको स्ट्रेंथन कर देना। ये देखिए, ये आपकी रिवर है, तो ये जो इसके किनारे होते हैं इसको मजबूत कर देना ताकि यहाँ से कटाव ना हो। अगर यहाँ से कटाव नहीं होगा तो भी जो बाढ़ है वो कम आती है। जो पानी है नदी के अंदर, जो एक्स्ट्रा वाटर फ्लो होता है रेनी सीजन में, अगर एम्बार्कमेंट्स स्ट्रेंथ है, मजबूत हैं, तो ये पानी फिर प्लेन्स में जाने के कम चांसेस रहते हैं। सी ऑप्शन है डीसिल्टिंग ऑफ कैनल्स और रिवर्स। ये डीसिल्टिंग क्या है? सिल्ट्स क्या होते हैं? जो गाद इकट्ठा हो जाता है नदियों के अंदर, नदी जब बह के आती है तो अपने साथ बहुत सारा गाद बहा के लाती है और ये जो गाद होता है, सैंड्स हो सकते हैं, छोटे-छोटे पत्थर हो सकते हैं जो रिवर के बेड पे इकट्ठा होते जाते हैं और इससे जो नदी की गहराई है देखिए, मान लीजिए नदी पहले ऐसे थी, अब ये नदी इस तरीके से होने लग गई, अब ये नदी और इस तरीके से होने लगी, तो क्या हो गया, जो वाटर कैरिंग कैपेसिटी है नदी की वो कम होने लगेगी, और इससे अगर पानी कम आएगा तो जो अतिरिक्त वाटर आने वाला है, जो एक्स्ट्रा वाटर आने वाला है, वो तो फिर प्लेन एरिया में चला जाएगा, इस तरफ बह जाएगा पूरा का पूरा पानी, तो इससे क्या होएगा, बाढ़ आ जाएगी। तो इसीलिए नदियों में से डीसेल्टिंग की जाती है, जो भी हमारे कैनल्स होते हैं इनसे भी डीसेल्टिंग डीसिल्टिंग इनकी की जाती है ताकि इनकी वाटर कैरिंग कैपेसिटी को इम्प्रूव किया जा सके। ये वो तरीके हैं जिनसे जो फ्लड है, बाढ़ है, उसकी विभीषिका को थोड़ा कम किया जा सकता है। 351 नंबर की बात कर लेते हैं। अब ये कुल इरिगेशन is practised इन, कुल एक सिंचाई करने की पद्धति है, एक तरीका है। अब आपको ये बताना है कि ये कहाँ पर होता है। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा स्पीति। स्पीति कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश में प्राचीन काल में एंशिएंट टाइम से ये पद्धति चलती आ रही है, ये टेक्निक जो है कुल इरिगेशन ये चलता आ रहा है। अच्छा, इसमें होता क्या है, तो इसके अंदर बांस के डाइवर्जन चैनल्स बनाए जाते हैं और इन चैनल से पानी बह करके पहाड़ों से नीचे की तरफ जो भी फील्ड एरिया है उसकी तरफ आता है। कई बार ये 10 किलोमीटर तक के भी लंबे हो सकते हैं। अच्छा, तो ये पानी आता कहाँ से है? ये पानी माउंटेन्स से रिस करके आता है। जो भी प्रिसिपिटियस माउंटेन स्लोप्स होती हैं वहाँ से नीचे की तरफ पानी लाने के लिए कुल इरिगेशन मेथड का यूज़ करते हैं। ये जो पानी है डायरेक्ट खेतों में छोड़ दिया जाएगा और अगर बच गया पानी तो उसे फिर टैंक में भी इकट्ठा कर लिया जाता है। तो कुल इरिगेशन कहाँ प्रैक्टिस होता है? स्पीति में। स्पीति कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। आ गए हमारे पास 352 नंबर का question, for desalination of sea water in Bhavnagar and Churu. Churu और भावनगर में समुद्र के पानी को डीसैलिनेट करने के लिए यूज़ करते हैं सोलर एनर्जी को। अच्छा, डीसैलिनेट करके क्या बनाते हैं? सॉल्ट बनाते हैं। भावनगर है गुजरात में और चुरू है राजस्थान में। 353 नंबर का क्वेश्चन है, has low fertility and supports oak and coniferous plant such as pines and deodar. Low fertility soil है, ओक के पेड़ और जो कोनीफेरस प्लांट्स होते हैं जैसे पाइन, देवदार, इनके प्लांट्स को सपोर्ट करता है। थोड़ा सा कोनीफेरस को याद रखिएगा, हमेशा ये कॉन्सेप्ट याद रहेगा। मैं आपको बता दूं, देखिए कोनीफेरस कोन, ठीक है, पाइन्स, देवदार, इसके प्लांट्स कैसे होते हैं? कोन शेप के ही तो होते हैं ऊपर से। और जो हमारे माउंटेन्स होते हैं वो कैसे होते हैं? वो भी कोन शेप के होते हैं। तो जो ये कोनीफेरस प्लांट्स हैं वो हमेशा माउंटेन रीजन में पाया जाएगा। याद रहेगा अब कोनीफेरस कहाँ पर? माउंटेन में। कोन का साउंड आ रहा है, शंकु, देखिए माउंटेन में भी शंकु बना और हमारे प्लांट में भी शंकु बना। करेक्ट करेक्ट आंसर ऑप्शन हो जाएगा माउंटेन्स हिमालय रीजन्स। बात कर लेते हैं जो ऑप्शंस दिए हुए हैं। रेड सॉइल की एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो जो रेड सॉइल है वो सपोर्ट करता है ग्रासलैंड्स को, जो घास के मैदान होते हैं उन्हें सपोर्ट करता है। यहाँ पर आप फसल उगा सकते हो आलू की, बनाना, पाइनएप्पल और रबर की। अच्छा, तो ये रेड सॉइल किन किन राज्यों में पाया जाता है हमारे देश के? बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, केरला, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश। ये वो स्टेट्स हैं जहाँ पर रेड सॉइल पाया जाता है। लोमी एंड ब्लैक सॉइल की अगर हम बात करें तो जो दक्कन का पठार है और मालवा का जो पठार है वहाँ पर रेड और ये जो लोमी और ब्लैक सॉइल है ये पाया जाता है। यहाँ पर आप खेती कर सकते हो शुगर केन की, ग्राउंड नट्स, मूंगफली की, सोयाबीन की, कॉटन की और राइस की। इनकी खेती होती है लोमी एंड ब्लैक सॉइल पे। कहाँ पाए जाते हैं और इनमें किस चीज़ की खेती होती है याद रखना है। 354 नंबर का question, treatment of alkaline soil is. Alkaline soil को ट्रीट करने के लिए क्या है यूज़ किया जाता है ये आपको बताना है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा जिप्सम। अल्कलाइन सॉइल है तो जिप्सम का ट्रीटमेंट करके ठीक कर सकते हो, लेकिन पानी ज़मीन के अंदर, सॉइल के अंदर सैलिनिटी बढ़ गई है तो क्या करोगे, ड्रेनेज सिस्टम यूज़ करोगे। क्वेश्चन में आ गया कि सलाइन सॉइल है तो ड्रेनेज सिस्टम, अल्कलाइन सॉइल है तो जिप्सम। अच्छा, और वो भी सलाइन सॉइल के अंदर सोडियम को बाहर निकालना हो तो ड्रेनेज सिस्टम बहुत अच्छा मेथड है। लेकिन ये जो दोनों ही मेथड्स बता रही हूँ मैं आपको कि सलाइन है तो ड्रेनेज और अल्कलाइन है तो जिप्सम, ये टेम्परेरी है, ये परमानेंट नहीं है, इसको आपको बार बार करना पड़ेगा। 355 नंबर के क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Dash forms the upper most layer of land. Land के अपर मोस्ट लेयर को बनाता है कौन बनाता है? Soil. Soil forms the upper most layer of land. Humus की बात कर लेते हैं। जो ह्यूमस होता है वो मिट्टी के अंदर एयरेशन को बढ़ा देता है, एयर के मूवमेंट को बढ़ा देता है। जब एयर मूव करेगा इसका मतलब क्या है कि जो हमारे हमारी सॉइल है उसके अंदर पोर्स हो गए हैं और पोर्स होने के कारण जो रूट होगा प्लांट का वो दूर दूर तक फैलेगा, रूट दूर दूर तक फैलेगा तो ज़्यादा मिनरल्स लेगा, इससे प्लांट क्या है अच्छी तरह ग्रो करेगा। तो हम क्या कहते हैं कि जो ह्यूमस है वो हमारे सॉइल को फर्टाइल बना देता है। 356 नंबर के क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अब measure to reduce green house effect. Green house effect को कम करता है कौन?
ऑप्शंस देख के समझ गए होंगे, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, एफॉरेस्टेशन। 57 नंबर का क्वेश्चन है, crown fire takes place in. Crown fire कहाँ पर लगेगी? करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, डेंस फॉरेस्ट। अच्छा, जो ट्री होते हैं उनका ये जो पार्ट है ऊपर वाला, इसे हम क्राउन कहते हैं। अब क्राउन फायर डेंस फॉरेस्ट में लगता है किस तरीके से? सघन वन है, वन क्या है? घना है। अब घने वन है, पास पास में प्लांट्स पौधे होंगे, पेड़ होगा ऊपर की तरफ। ये जो इनके क्राउन्स हैं ट्रीज के, वो एक दूसरे के पास पास में, अब हवा चलेगी तो कंटिन्यूसली एक दूसरे को रब करेंगे ये। इससे क्या होगा? हीट होगा, और हीट होने से यहाँ पर आग लग जाती है, और इस प्रकार की जो आग होती है इसे हम क्राउन फायर कहते हैं। कई फिल्मों में आपने देखा होगा कि पेड़ जो है ऊपर ऊपर से जले होते हैं, नीचे नीचे ठीक ठाक खड़े होते हैं, लेकिन ऊपर का हिस्सा उनका गायब होता है। ये किस वजह से होता है? क्राउन फायर की वजह से होता है। 358 नंबर के क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। इन 1992 अर्थ समिट, 1992 में अर्थ समिट कहाँ हुआ था? रियो डी जेनेरियो में। क्वेश्चन इजी है, याद नहीं रहता है, अगर याद नहीं रहेगा तो गलत करके आ जाओगे। दो तीन ऑप्शन कारण होते हैं आपके क्वेश्चन को गलत करने के। एक तो आप क्वेश्चन को सही से पढ़ेंगे नहीं तो गलत कर देंगे, ऑप्शंस को भी सही से एनालाइज नहीं करेंगे तो गलत कर देंगे, और जो मैं क्वेश्चंस बता रही हूँ उसको ध्यान से नहीं सुनोगे तो गलत तो होगा ही ना। 359 नंबर का question, how many hotspots out of 34 global biodiversity hotspots are in India? Globally कितने बायोडाइवर्सिटी के हॉट हॉटस्पॉट्स हैं? 34। अब इसमें से कितने हॉटस्पॉट्स हमारे इंडिया के अंदर हैं? तो चार। इसीलिए तो कहते हैं हमारा जो भारत है वो डाइवर्सिटी वाला कंट्री है, बायोडाइवर्सिटी यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। देख रहे हो ना, 34 में से 4 हॉटस्पॉट्स हमारी कंट्री में अवेलेबल हैं। अच्छा, बात कर लेते हैं बायोजियोग्राफिकल रीजन्स की। तो 10 बायोजियोग्राफिक रीजन्स हमारी कंट्री में अवेलेबल हैं, मौजूद हैं। इनके बारे में मैंने किसी क्वेश्चन में डिटेल्ड बता रखा है। अगर आपने हमारे 340 क्वेश्चंस जो पिछले हैं उनको ध्यान से पढ़ा है तो इस चीज़ को आप बहुत ही जल्दी कैरी कर पाए होंगे। 360 नंबर का क्वेश्चन आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। कल आपका B E V A one eight one का एग्ज़ाम है। मेरी बेस्ट विशेज़ आपके साथ हैं, आप अपने एग्ज़ाम को अच्छे से दीजिए। जब आपका एग्ज़ाम ख़त्म हो जाए उसके बाद मैं एक पोल डालूँगी अपने चैनल पे कि आपका एग्ज़ाम किस तरीके का गया, कैसा गया आपका एग्ज़ाम। उसके कमेंट सेक्शन में होगा एक ईमेल, वहाँ पर आपको अपना क्वेश्चन पेपर पीडीएफ बना के उसकी पिक ले लीजिएगा और उसका पीडीएफ बना के हमें सेंड कीजिएगा ताकि हम आपको ऑन टाइम उसका आंसर की प्रोवाइड कर सकें। जितनी जल्दी आप हमें अपना क्वेश्चन पेपर देंगे उतनी जल्दी हम आपको आपका आंसर की बना करके दे पाएंगे, जिससे कि आप चेक करेंगे अपने क्वेश्चंस को। 360 नंबर का क्वेश्चन आज के वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है, those goods that are insured directly are considered as.
क्वेश्चन में ऐसा भी पूछा जा सकता है, those goods that are consumed directly are considered as. Jin goods को हम डायरेक्टली कंज्यूम कर लेते हैं उन्हें किस तरीके से कंसीडर करते हैं? उन्हें हम कंसीडर करते हैं डायरेक्ट यूज वैल्यू। क्या बोलते हैं उन्हें? डायरेक्ट यूज वैल्यूज, जिन्हें हम डायरेक्टली कंज्यूम कर लेते हैं। अच्छा, ये इनडायरेक्ट यूज वैल्यूज क्या हैं? इनडायरेक्ट यूज वैल्यू वो है जो सपोर्ट करती है उन आइटम्स को जिन्हें हम कंज्यूम करते हैं। दोनों में डिफरेंस है, जिन्हें डायरेक्टली कंज्यूम कर लिया वो तो डायरेक्ट यूज़ वैल्यू हो गई, लेकिन जो सपोर्ट कर रही है उन चीज़ों को, उन आइटम्स को, वो हो गई इनडायरेक्ट यूज़ वैल्यू। तो ये था आज का वीडियो जहाँ पर हमने 341 से लेकर के 360 क्वेश्चंस को कवर किया। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपकी कोई भी अभी तक की क्वेरी है इस कोर्स को लेकर के, कोई भी क्वेश्चन अगर आपको नहीं आ रहा है उस क्वेश्चन को आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं ताकि हम आपको उसका आंसर विथ एक्सप्लेनेशन प्रोवाइड कर सकें। आपके एग्ज़ाम के अंदर नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, तो इसीलिए किसी भी क्वेश्चन को छोड़ के नहीं आना है, सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। इस चीज़ का आप खास ध्यान रखिएगा। तो यही था आज का वीडियो, तब तक के लिए स्टे ट्यून। जय हिंद, जय भारत।